अब आप लोग का स्वागत है दोस्तो तो आज के वीडियो में कुछ नया डिजैन लाई हूँ जैसे कुर्ती का दामन बनाने का आज बताऊंगी कैसे बनाया जाता है कुर्ती का दामन देखिए डिजैन हम आपको बताएंगे यह नेवी बूलू कलर कपड़ा है और एक फिका गुलावी कलर कपड़ा है दोनों कपड़े से बताएंगे देखिए पांच इंच का उसको कटीन करेंगे और कुर्ती बनाई हुई है फिकी गुलावी वाले में उसको सी लेंगे देखिए किस तरह से सीए है उसका फिर पल्ट करके उसको सीएंगे पल्टा करके सी रहे हैं देखिए सिलाई हो गई है अब उसको मोड करके फिर सीएंगे कि दोनों तरफ से आपको सीना है क्योंकि दोनों तरफ से अगर नहीं सीएगा तो वहां पर बैठेगा नहीं कपरा इसलिए बैठाने के लिए वहां पर सीया जाता है अब यह फिकी गुलावी इसका पैपिंग बनेगा देखिए किस तरह से मोड जाता है वहां पर यह देखिए एक तरफ हो गई इसलाई अब दूसरी तरफ फिर उसी तरह मोड कर सिलाई करना है देखिए बिल्कुल इसी तरह करना है दोनों तरफ दोनों तरफ सी लेना है अब दूसरी पट्टी लगी हुई है देखिए इसलाई गई है यह अब इस तरफ लग रहा है दोनों तरफ से पिंक कलर का जो है कपड़ा वो पैपिन बनायां किया है अब यह देखिए दामना भी तयार नहीं हुआ है आपको देखा रहे हैं किस तरह से बनाया गया है अब इसमें पैपिन नेवी बुलो में जो है सब पैपिन लगेगा पैपिन तयार किये हुए है देखिए पैपिन पे हम आप लाई करेंगे देखिए किस तरह से मोड़ा जाता है इसी तरफ पूरे दामन में बनाना है यह देखिए पूरे में हो गए है अब फिर दूसरी तरफ से पैपिन लगाएंगे देखिए जो पहले पैपिन लगाएं उसी तरह दूसरी पैपिन भी इसी तरह लगाएंगे यह कतली बन गिया है देखिए कितना खुबसूरत लग रहा है दिखने में आप देखिए यह दामन हो गया है देखिए कितना खुबसूरत लग रहा है देखने में अगर यह डिजाइन आप लोगों को अच्छी लगे तो प्लीज कमेंट के बॉक्स में जरूर बताईएगा अगर सब्सक्राइब नहीं कियें तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजिएगा क्योंके जो भी मैं वीडियो अपलोड करूं तो आप तक पहुंच सकें तो चलिए आगले वीडियो में फिर मिलते हैं आग अग तैने हैं